तो दोस्तों American Lockheed Martin F-35 Aircraft को दुनिया के सबसे ताकतवर, सबसे एडवांस तरीन और सबसे महेंगे तरीन Aircraft के रूप में देखा जाता है पर इतने सारे टैग होने के बावजूद अमेरिका को F-35 Aircraft को लेके एक के बाद एक बड़े जटके सहना पड़ रहा है सबसे पहले Japanese बेड़े का F-35 Aircraft समुन्दर में क्रैश हो गया, फिर अमेरिका के एक F-35 Aircraft क्रैश हुआ और अब रिपोर्ड में बताया जा रहा है कि ब्रिटेन के Royal Navy में इस्तेमाल होने वाले एक F-35 Aircraft समुन्दर के बीच जब उडान भर रहा था तब अचानक International Water में क्रैश हो गया, दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगो ब्रिटेन के यही F-35 Aircraft के हाथसे के बारे में बताऊंगा और साथी साथ यह भी बताऊंगा कि इससे अमेरिका को किस तरीके के नुकसान जहिलना पड़ सकता है, तो डीटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रही है और चैनल को सस्क्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, तो दोस्तों ब्रिटीश डिपेंस मिनिस्टरी के बायान के हवाला देते हुए हाली में BBC के द्वारा खुलासा किया गया है कि एक रूटिन मिशन के दर्मियान मेडिटेडियन के समुंदर के अंदर एक British F-35 aircraft crash हो गया, इवन इसके इलावा British Ministry of Defense का हवाला देते हुए ये भी बताया गया है कि इस हाथसे में aircraft को fly करने वाले pilot safe है और ये जो हाथसा हुआ है ये असल में British aircraft carrier HMS Queen Elizabeth के बेडे के एक F-35 aircraft था, Ministry of Defense के तरफ से इसे लेके एक जाज भी बठाया गया है और जा देश के territorial water या फिर exclusive economic zone में नहीं हुआ बलकि international water में हुआ और इस हाथसे में दूसरा कोई वी और aircraft involved नहीं था, British Defence Ministry के तरफ से इस हाथसे को लेके इससे अधिक कुछ जानकारी देने से मना किया गया क्योंकि उनके मुताविक ये एन अप्रोपियेट होगा क्योंकि इसे लेक सुरक्षित है और उन्हें aircraft carrier के उपर on board कर लिया गया है, जबकि Mr. Wells के तरफ से ये भी वताया गया है कि इस हाथसे के बावजूद HMS Queen Elizabeth class के aircraft carrier के उपर aircraft को के operation बरकरार है और aircraft carrier के बेड़े अपने निर्धारी training को संपूर्ण कर रहे है, तो से फिलाल अपके जानकारी के लि V aircraft V इस्तेमाल हो रहा है और जिनके द्वारा बीते छे महिने में कई सारे mission को अंजाम दिया जा चुका है और इन छे महिनों के दर्मान F-35 aircraft के द्वारा Queen Elizabeth class के पहला aircraft carrier मतलब HMS Queen Elizabeth से ही करिवन 2000 take-off और landing भी किया गया, दोस्तों ये जो F-35 aircraft है ये Britain के बेड़े के सबसे हो सकता है, मतलब ये short take-off और vertical landing कर सकता है लेकिन harrier aircraft से अगर इन aircraft का तुल ना किया जाता है तो ये technologically superior तो है ही साथ में stealth अधिक payload लेने का श्रमता वाला और अधिक रफतार वाला भी aircraft है, दूसर तरब अगर देखा जाए तो HMS Queen Elizabeth हो या फिर HMS Prince of Wales और दोनों ही aircraft carrier बीना इ aircraft carrier के उपर से फिलाल F-35B और harrier के इलावा किसी भी अन्य aircraft का इस्तेमाल पॉसिबल नहीं है क्योंकि इन aircraft carrier में ना ही कोई arresting gear है और ना ही कोई credible launching system है, मतलब अगर इसमें कोई short take off aircraft का इस्तेमाल किया वी जाता है तो इससे recover करना aircraft carrier के लिए possible नहीं है इस वज़ा से F-35B इन aircraft carrier के एक मात्र भरोसा है, तो बिटेन के कुछ अधिकारी के तरफ से ये भी जानकारी दिया गया है कि aircraft के हाथसे के बाद जहापे pilot ने अपने आफ को safely eject किया और pilot को सुरक्षित aircraft carrier के ओपर वापस लाया गया तो वही पे अब प्रमुक काम है aircraft को recover करना क्योंकि ये एक sensitive aircraft है और इसमें कई तरिके के आधुनिक data और जानकारी शामिल है और इसे बिटेन किसी भी तरिके से दुश्मन के हाथ लगने दिना नहीं चाता है इवन दोस्तों अमेरिका के लिए भी एक चिंता का बिशय बना हुआ है क्योंकि ये अमेरिका का भी एक उतना ही महत्वूर्ण asset है जितना ये बिटेन के लिए है क्यू़कि ये अमेरिका के सबसे अधिक technological advance aircraft के साथ साथ अमेरिका के सबसे अधिक मेहनत भी इस aircraft को निर्मान करने में लगा हुआ है अमेरिका भी नहीं चाहता है कि इस aircraft को ऐसे ही पानी के नीचे रहने दिया जाए इस वज़ाए से माना जा रहा है कि दोनों ही देश मतलब Britain और America मिलके aircraft को rescue करने का प्रयास करेगा दोसे तरह बताया जा रहा है कि ये Britain का F-35 का पहला हाथसा है लेकिन F-35 aircraft के ये कोई पहला हाथसा नहीं बलकि इस से पहले भी अमेरिकी बेड़े के F-35 और जेपैन के F-35 हाथसे का शिकार बन चुका है दोसो वैसे तो F-35 aircraft के साल 2014 से ही कई तरीके के हाथसे का ख़वर आ चुका था लेकिन इन में कभी कोई aircraft crash नहीं हुआ ज्यादा तर aircraft जमीन में ही हाथसे का शिकार बना है जिन में 2014 में aircraft के engine में आग लग जाना हो या फिर 2015 में aircraft के engine के blade में issue हो पर अमेरिका को F-35 aircraft को लेके साल 2018 में अपना पहला जटका मिला जब Marine Corps के F-35B aircraft उड़ान भड़ते टाइम crash हो गया और अमेरिका को अपने पूरा का पूरा F-35 के बेड़े को ही grounded करना पड़ा तो सो रिपोर्ट में बताया जाता है कि इस crash में pilot अपने आपको बचाने में सक्षम रहे और plane जमीन से टकराने से पहले ही eject करने में सभलता हास पर अमेरिका को कुछ दिनों तक अपने पूरा का पूरा बेड़े को ही grounded रखना पड़ा क्योंकि उस समय खबर या था कि एरक्रेफ्ट के fuel injection या फिर fuel 5 में कुछ ऐसे major issue है जिसके कारण एरक्रेफ्ट के पूरा का पूरा बेड़े को ही ऐसा मुश्किलों का सामना करना पड सकता है बाद में इस problem को solve कर लिया गया और अमेरिका के द्वारा फिर से एक बार F-35 एरक्रेफ्ट के function को बहाल किया गया इसके बाद अमेरिका को दूसरा जटका 2019 में मिला और ये दोस्तों खाली अमेरिका के लिए नहीं बल की अमेरिका के एक्सपोर्ट के लिए भी दिखत रहा था संभावनाय लगा जा रहा था कि चाइना और रशिया भी इस एरक्रेफ्ट को रिकवर करने का प्रयास कर रहा है लेकिन उन दोनों देशों के सफलता से पहले ही अमेरिका के द्वारा एरक्रेफ्ट को रिकवर कर लिया गया पर दोस्तों बताया जाता है कि जितना दिन aircraft recover करने में लगा उतना दिन अमेरिका का नींद उड़ा हुआ था क्योंकि अमेरिका नहीं चाहता था कि ऐसे aircraft के sensitive data चाइना या रशिया जैसे देशों के हाथ में लग जाए. और दोस्तों इस साल के ये पहला हाथसा है और इसमें भी F-35B aircraft शामिल है. दोस्तों अब तक अमेरिका को F-35 aircraft को लेके जितना भी हाथसा क्या शिकार होना पड़ा उनमें जादातर F-35B aircraft ही शामिल था. इवन दोस्तों अगर F-35 aircraft के तीनों variant को ही देखा जाए तो इनमें सबसे अधिक sensitive है F-35B क्योंकि ये कोई traditional aircraft नहीं बलकि short take off और vertical landing variant है. जबकि बाकी के दो variant मतलब F-35A, F-35 aircraft के conventional variant है मतलब conventional take off और conventional landing variant है और F-35C SL में aircraft carrier के उपर से इस्तमाल होने वाले carrier waste version है. मतलब इन तीनों aircraft में सबसे complicated और सबसे sensitive F-35B ही है और शायद इसी वज़ा से इन aircraft को इस तरीके के हाथसे का शिकार बनना पड़ रहा है. पर दोस्तों ये जो हाथसा है ये अमेरिका के लिए बड़ा चिंता का बिशह बन सकता है क्योंकि F-35 aircraft को अमेरिकी Air Force के फिलाल backbone के रूप में देखा जा रहा है और ये खाली अमेरिकी Air Force के backbone नहीं बलकि कई सारे अमेरिकी ally देशों को भी backbone बनने जा रहा है. जिन में Australia, Belgium, Denmark, Israel, Italy, Japan, Netherlands, Norway, Poland, South Korea, Singapore और United Kingdom जैसे देश शामिल है. कई 100 के संख्या में F-35 aircraft के order already Lockheed Martin को कई सारे देशों से मिल चुका है जबकि खाली अमेरिका के द्वारा ही ऐसे aircraft को हजारों के संख्या में खड़िदा जाएगा. ऐसे में दोस्तों aircraft के हाथसा Lockheed Martin का चिंता बढ़ा रहा है क्योंकि इस से एक तो जाच के टाइम तक Lockheed Martin को ये शुनिश्चित करना है कि अन्य aircraft में ऐसा हाथसा ना हो जबकि जाच के फल के बाद Lockheed Martin को ये भी decide करना है कि किस कारण से ये हाथसा हुआ. ऐसे हाथसे export market के उपर भी असर डाल सकता है क्योंकि जिन देशों के द्वारा order place किया गया है वो तो अपने order को लेके फिर से सोच बिचार करेंगे लेकिन के दुनिया के कई सारे ऐसे देश भी है जो Lockheed Martin से F-35 जैसे aircraft को बड़े मातना में खरीदना चाता है. ऐसे में ये aircraft अगर हाथसे का शिकार होता है तो उन देशों के द्वारा भी aircraft को खरीदने से पहले कई वार और सोचा जाएगा. और दूसरे तरफ रशिया के तरफ से भी ऐसे में अपने खुद के single engine 5 generation के fighter aircraft को निर्मान करके export market में उतारने का प्रयास किया जा रहा है और वो भी काफी सस् ब्रिटेन के रोयल नेवी के लिए चिंता का विशय बना हुआ है क्योंकि इस से रोयल नेवी के aircraft carrier के भविशय के operation के उपर भी जहाँ पे असर पढ़ने वाला है तो वही पे अमेरिका और अमेरिका के defense industry के उपर ही एक चिंता का शिकंच बना हुआ है तो दोस्तों ये था आज का वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो से लाइक कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को फ्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले जैहिंद